Hello friends, welcome back to my YouTube channel. गर्मियों का मौसम है और गर्मियों में ice-cream खाना किसे पसंद नहीं होता। हम हर रोज़ गर्मियों के मौसम में नई नई फ्लेवर की ice-cream बनाना और खाना पसंद करते हैं। तो आपने custurd ice-cream तो बहुत खाई होगी, आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी custurd kulfi की रेसिपी। इस custurd kulfi को आज हम बनाएंगे बिना किसी क्रीम, बिना किसी कंडेंस मिल्क, बहुत ही आसान तरीके से। और आपको देखने से पता चल ही रहा होगा कितनी ये क्रीमी बनी है। सिर्फ दस मिनट में बहुत ही कम सामान से हमने इसे बनाया है। सिर्फ एक गिलास दूध से ये बनकर तैयार हो जाती है। तो चलिए बिना देर किए हुए रेसिपी को शुरू करते हैं और बनाते हैं सुपर टेस्टी कुल्फी। इसके लिए हमने यहाँ पर लिया है एक गिलास दूध। हमने यहाँ पर फुल क्रीम दूध लिया है। इसी के साथ मैं इसमें ऐड कर रही हूँ दो बड़े चम्मच मिल्क पाउडर। यहाँ पर मैंने खाने वाली चम्मच से मिल्क पाउडर इसमें ऐड किया है। और इसी के साथ हम इसमें ऐड कर रहे हैं एक चम्मच custurd पाउडर। ये custurd पाउडर बहुत ही आसानी से मार्केट में मिल जाते हैं। अब हम सबसे पहले इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे। अभी हमने यहाँ पर गैस की फ्लेम को ऑन नहीं किया है, अभी गैस की फ्लेम को ऑफ रखेंगे। अगर आप यहाँ पर गैस की फ्लेम को ऑन करेंगे और जैसे जैसे दूध गर्म होगा तो हमने जो इसमें मिल्क पाउडर और custurd पाउडर डाला है ये बहुत जल्दी तले में जमने लगता है, तो यहाँ पर गुठलियाँ पड़ सकती हैं। इसलिए हम पहले इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे, तभी हम गैस की फ्लेम को ऑन करेंगे। मैंने यहाँ पर उबला हुआ दूध लिया है, आप यहाँ पर कच्चा दूध भी ले सकते हैं। और ये देखिए हमने यहाँ पर सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम गैस की फ्लेम को ऑन करेंगे। आप सभी से निवेदन है, रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। और अगर चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। और ये देखिए हमने गैस की फ्लेम को ऑन कर लिया है और अब जैसे जैसे ये पकेगा ये अपने आप गाढ़ा होने लगेगा। हमें यहाँ पर इसे ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है। पाँच से दस मिनट में ही ये जो हमारा ice-cream का बैटर है ठीक होने लगेगा। और अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ चीनी। तो मैंने यहाँ पर पाँच चम्मच चीनी यूज़ की है। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग थोड़ा बहुत मीठा कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और अब हम इसे चार से पाँच मिनट के लिए और पकाएंगे ताकि जो हमने इसमें चीनी डाली है वो भी अच्छे से घुल जाए और ये जो हमारा मिक्सचर है थोड़ा सा और थिक हो जाए। इससे पहले भी मैंने अपने चैनल पर बहुत सारी ice-cream की रेसिपी शेयर की है, आप उन्हें भी एक बार ज़रूर ट्राई करें, आपको बहुत पसंद आएंगी। और अब हम इसे बिल्कुल मार्केट जैसा लुक देने के लिए मैं इसमें ऐड कर रही हूँ थोड़ा सा येलो फूड कलर। ये पूरी तरह से ऑप्शनल है, अगर आप इसे बिल्कुल मार्केट जैसा लुक देना चाहते हैं तो आप इसमें येलो फूड कलर ऐड कर सकते हैं, वरना आप इसे पूरी तरह से स्किप भी कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर पाउडर वाला येलो फूड कलर ऐड किया है, आप यहाँ पर लिक्विड वाला फूड कलर भी ले सकते हैं। और ये देखिए अब हम इसे दो से चार मिनट के लिए और पकाएंगे। जैसे जैसे पकेगा इसका कलर एकदम बढ़िया सा ice-cream में आ जाएगा। और ये देखिए फ्रेंड्स, ice-cream का कलर बिल्कुल बढ़िया सा आ चुका है और ये बिल्कुल अच्छे से पक चुका है। अब मैं आपको बताती हूँ कि आपको कैसे पता चलेगा कि ये ice-cream का बैटर पूरी तरह से पक चुका है। तो इसके लिए आप इसे इस तरह से चम्मच से डालकर देखिए, अगर ये रुक रुक कर गिर रहा है। और एक और मैं आपको साइन बताती हूँ, आप इस तरह से चम्मच पर जब इसे लेंगे और एक फिंगर से आप इस तरह से एक लाइन ड्रॉ कीजिए। अगर ये लाइन आपस में नहीं मिल रही है तो ये मिक्सचर बिल्कुल रेडी है।
और अब हम इसे ठंडा कर लेंगे। और यहाँ पर मैंने इसे बिल्कुल ठंडा कर लिया है। जब ये बिल्कुल अच्छे से ठंडा हो जाएगा, आप देख सकते हैं ये काफ़ी थिक लग रहा है। ठंडा होने के बाद ये काफ़ी थिक हो जाता है, तो इसलिए इसे ज़्यादा ना पकाएं। और अब हम इसे मिक्सी जार में डालकर इसका एक फाइन पेस्ट बनाएंगे। मैंने यहाँ पर मिक्सी जार ले लिया है। इसमें मैंने पहले शुगर पाउडर पीसी थी, तो मैंने वही वाला जार ले लिया है। और अब हमने इसे मिक्सी जार में ट्रांसफ़र कर दिया है। सिर्फ एक बार हम इसे चलाएंगे। उससे पहले हम इसमें ऐड कर रहे हैं एक चम्मच घर की फ्रेश मलाई। यहाँ पर मैंने घर की मलाई ली है, ना ही किसी क्रीम ना ही किसी कंडेंस मिल्क का हमने इसमें यूज़ किया है। घर की मलाई इजीली सबके पास मिल जाती है। तो मैंने इसमें एक चम्मच मलाई ऐड कर दिया है, इसे ग्राइंड कर लिया है। और ये देखिए, मैं आपको दिखाती हूँ कितनी बढ़िया सा हमारी ice-cream का बैटर बन करके रेडी है। ये देखिए, देखिए यहाँ पर ये बिल्कुल बढ़िया सी हमारी फाइन ice-cream का पेस्ट बना करके रेडी है। अब चलते हैं इसे जमाने के प्रोसेस में। तो मैं यहाँ पर आज इसे किसी मोल्ड में नहीं जमा रही हूँ। मैंने यहाँ पर लिए हैं इस तरह के कुछ ग्लासेस। ये बहुत इजीली मार्केट में मिल जाते हैं। अगर आपके पास ice-cream वाले मोल्ड नहीं है तो आप इस तरह के ग्लासेस में जमा सकते हैं। अगर आप इस ग्लास में नहीं जमाना चाहते हैं तो आपके पास स्टील के ग्लास हो, आप उनमें भी इस ice-cream को जमा सकते हैं। और अब इस ice-cream के बैटर को हम सभी ice-cream के ग्लासेस में इस तरीके से भर लेंगे। तो मैंने यहाँ पर सिक्स ग्लासेस लिए थे, लेकिन ये ice-cream मेरी फाइव ग्लासेस में ही पूरी आ गई है। तो मैं एक ग्लास को हटा देती हूँ और ये लीजिए, हमारी बिल्कुल बढ़िया सी ice-cream का बैटर बन गया है। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ थोड़े से पिस्ते। ये पूरी तरह से ऑप्शनल है। इससे ice-cream देखने में भी सुंदर लगती है और खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। यहाँ पर custurd ice-cream में पिस्ते का फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है, तो मैंने यहाँ पर थोड़े से बारीक कटे हुए पिस्ते ऊपर से डाल दिए हैं। आप बिल्कुल भी टेंशन ना लें, ये जो पिस्ते हम ऊपर डाल रहे हैं ये बिल्कुल भी अंदर ice-cream में मिक्स नहीं होंगे। इसी तरह ये जमकर आएंगे जब ice-cream जमकर तैयार होगी। अब हमने यहाँ पर पिस्तों को डाल दिया है और जब ये थोड़े से जम जाएंगे एक से दो घंटे बाद हम इनमें थोड़ी ठंडा होने के बाद ice-cream स्टिक लगा देंगे। अब इन्हें हम ओवरनाइट के लिए फ्रीज़र में रख देते हैं। और ये देखिए फ्रेंड्स, ओवरनाइट के बाद बिल्कुल कुल्फ़ी बनकर के रेडी है। घंटे बाद इन्हें स्टिक लगा दी थी और ये स्टिक भी बिल्कुल अच्छे से ice-cream में सेट हो गई है। अब मैं आपको निकालने का सबसे आसान तरीका बताती हूँ। आप लीजिए एक इस तरह से छोटी सी कैंची और कैंची से हम हल्का से इसमें कट लगाएंगे और ये देखिए बहुत ही आसानी से आप इस कुल्फ़ी को निकाल सकते हैं। आपको इसके लिए ग्लास में पानी लेकर डिप करने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप कैंची से हल्का सा कट करके कुल्फ़ी को निकाल सकते हैं। और ये लीजिए सुपर टेस्टी कुल्फ़ी बनकर रेडी है। आपको रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ प्लीज़ वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। और आपको ये custurd kulfi कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। और आप मेरी रेसिपी से ये कुल्फ़ी कब बना रहे हैं मुझे कमेंट बॉक्स में ये भी बताएं। तो आप भी बनाइए और मेरी रेसिपी से एक बार ये custurd kulfi ज़रूर ट्राई कीजिए। बड़े हों या बच्चे सभी को ये बहुत पसंद आएगी। तो चलिए आप बनाइए और एंजॉय कीजिए। मैं तो चली ये कुल्फ़ी खाने। आप मेरी रेसिपी से कब बना रहे हैं कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।